एस एन लाइव सच सच से आदब मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने खुद इसकी जनकारी ट्वीट करते हुए दी है मुख्यमंत्री ने कहा है कि बिहार में अब लॉक्डाउन को खत्म करते हुए नाइट कर्फ्यू लागू रखा जाएगा बिहार सरकार की ओर से नई गाइडलाइन भी जारी कर दी गई है बिहार में लॉक्डाउन खत्म होने के बाद अनलॉक की प्रक्रिया में अब सुबा 6 बजे से शाम 5 बजे तक दुकाने खुलेगी सरकार की ओर से जारी नई गाइडलाइन के मुताबिक सभी दुकाने अब एक दिन बीच कर खोले जा सकती है संबंधित जिले के डियेम इस संबंध में आदेश जारी करेंगे की कौन सी दुकाने किस दिन खुलेंगी सरकार ने कहा है कि शाम साथ बजे से सुबा पांच बजे तक नाइट करफियो लागू रहेगा इसके अलावा सरकार ने सरकारी कार्यालों के साथ साथ नीजी कार्यालों को भी खोलने का आदेश जारी कर दिया है अनलोक फेज में प्राइवेट ओफिस भी शाम चार बजे तक खुल पाएंगे दफ्तरों के बंद होने के एक घंटे बाद यानी पांच बजे तक दुकाने खुली रहेंगी इसके अलावे नीजी वाहन चलाने की भी इजाज़ाद दी गई है सरकार ने अगले एक हफते के लिए इस व्यवस्ता को लागू किया है मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने कहा है कि अभी भी भीर से बचने की जरूरत है बिहार में सिक्षर संस्थानों पर पबंधी अभी लागू रहेगी अंलाइन तरीके से ही सिक्षर कारे चलेंगे ऐसी ही खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और हाँ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे Sl Live चैनल को सब्सक्राइब कर ले और देखते रहे Sl Live दोस्तु यह तीन साल के प्रसिच्छन है और प्रसिच्छन के दुरान रहना खाना यहाँ आट हजार रुपया प्रतिमा स्कॉलर्शिप तीन वर्सों तक कप्रदान होता है यह प्रसिच्छन 18-33 वर्श के युग अपना नमानकन ले सकते हैं नमानकन के लिए आप इन्हें दोस्तु इसकी अच्छी बात यह है कि प्रसिच्छन के दुरान यहाँ आट हजार रुपय प्रतिमा तीन वर्स तक स्कॉलर्शिप शात्रों को मिलती है जो और कई दुसरे संस्थानों से इसे बेहतर बनाती है और सबसे अलग संस्थान है तो देर किस बात की इच्छु की जो है झाल दो है